Class number six learn to trade series में दोस्तों आपका स्वागत है। ये सीरीज बड़ा फेमस हो गया है दोस्तों, लोगों को सडनली मुझे लग रहा है कि बड़ा मज़ा आ रहा है। मुझे लगता है लोग इस सीरीज़ का वेट कर रहे थे मुझसे और इतना अच्छा कमेंट मिल रहा है, इतना प्रोत्साहित कर रहे हैं सबको ही। सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद जो लोग इस सीरीज़ में जुड़े हैं और ट्रेडिंग करने का आर्ट सीख रहे हैं मुझसे। दोस्तों इस सीरीज़ के अंदर में मैं A to Z of trading सिखा रहा हूँ और सिखा तो मैं अन्नपूर्णा को रहा हूँ, बट साथ साथ में कई लोग हैं जो ये सीख पा रहे हैं और फीडबैक तो बड़ा अच्छा आ रहा है। तो चालू करते हैं class number six. Annapurna, how are you?
Hello sir, I am good. आप कैसे हैं?
मस्त, एकदम मस्त। <laughs> मार्केट बहुत ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी दे रहा है अभी।
हाँ सर।
हाँ, ट्रेडिंग अगर कोई कर रहा है ना तो इससे अच्छा मार्केट नहीं मिल सकता है। कोई भी स्टॉक आइडेंटिफिकेशन हो जाती है तो स्टॉक पाँच परसेंट सात परसेंट ऐसे ही भाग जाता है, क्योंकि एक तरफा मार्केट रहा है।
ओके। हम्म। अच्छा।
आपने देखा मार्केट कैसे तेजी में?
सर मैं सेंसेक्स और निफ्टी को फॉलो तो कर रही हूँ, मतलब जो दिखाते हैं कि अभी गोइंग अप गोइंग डाउन, उससे ज़्यादा कुछ नहीं।
हम्म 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 हाँ, तो सेंसेक्स निफ्टी भी वैसे तो ऑल टाइम हाई पे है, बट उतना ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं होता है, लेकिन stocks में बहुत ज़्यादा उछाल पटाख होता
हम्म। बट सर आप बोल रहे हो उछाल हो रही है, बट मैं मैंने जो फाइव टू टेन stocks डाला उसमें तो मुझे बहुत ज़्यादा
है। हम्म हम्म ओहो, बात तो सही है, क्योंकि आपने वो पाँच से दस स्टॉक डाले होंगे जो कंजम्पशन ओरिएंटेड होंगे।
नहीं दिखा।
जैसे मुझे गेस करने दीजिए, आपने हिंदुस्तान लीवर डाला होगा, डाबर डाला होगा, मारुति डाला होगा।
हाँ sir. Yes sir. <laughs> Yes sir. Yes sir.
आ, तो देखिए ऐसा है कि हर हर स्टॉक का एक टाइम चलता है ना, तो एफएमसीजी सेक्टर जिसमें आपने शायद अभी ट्रैकिंग कर रहे हैं, कोविड के टाइम पे वो सेक्टर में काफ़ी एक्टिविटी चल रही थी।
हम्म। ओके।
अभी वो थोड़ा आराम कर रहे हैं, कंसोलिडेट कर रहे हैं।
अच्छा।
मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि ट्रेंडिंग मार्केट होता है, या तो अप ट्रेंड होगा या डाउन ट्रेंड होगा या कंसोलिडेट करेगा।
हम्म। हम्म।
तो अभी एफएमसीजी सेक्टर जो है वो थोड़ा आराम कर रहे हैं, इसीलिए आपको अपने stocks में मूवमेंट नहीं दिख रहे हैं।
ओके।
लेकिन ये क्या आपके लिए सही है कि आप उसी स्टॉक को देखते रहे जो कुछ कर नहीं रहे?
वही sir, because it's a waste of my time.
It's a waste of your time and it's a waste of opportunity, क्योंकि मार्केट में अलग अलग stocks, अलग अलग सेक्टर्स हो सकते हैं जिसमें अभी एक्टिविटी है, जिसको हम कहते हैं momentum.
Right. Hmm.
सो आप अगर ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो apart from the stocks which you are tracking, जो आप रेगुलरली देखना चाहते हैं बिकॉज उनका चाल आप समझना चाहते हैं, उनसे आप दोस्ती करना चाहते हैं, जो मैंने पिछले वीडियो में आपको कहा था, पर उसके अलावा भी stocks आइडेंटिफाई करने चाहिए जिनमें momentum आ सकता है।
हम्म।
तो मैंने दूसरे या तीसरे वीडियो में आपको कहा था कि हम सीखेंगे कि कैसे momentum stocks, ये स्टॉक जिनमें कुछ हो सकता है, प्रोबेबिलिटी है, उनको कैसे आइडेंटिफाई करता है।
हम्म राइट
तो एक प्रोसेस होता है, उसको कहते हैं स्क्रीन करना, ठीक है, जो स्क्रीनर्स रन करते हैं या स्क्रीन करने का प्रोसेस होता है।
ओके
आज मैं आपको वो प्रोसेस सिखाऊंगा, ठीक है।
हम्म ओके
तो आपको याद होगा मैंने आपको दो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करवाया था, Trading View और StockEdge, ठीक है।
राइट
तो आप देख भी रहे हैं उनको। तो उन्हीं सॉफ्टवेयर के अंदर में से ही मैं आपको कुछ दिखाऊंगा कि कैसे आप स्टॉक आइडेंटिफाई कर सकते हैं, स्क्रीन कर सकते हैं। अन्नपूर्णा, पहले के ज़माने में जब मार्केट प्रिडोमिनेंटली यूएस मार्केट से ही सारे मार्केट आए हैं, राइट, ये आप समझते हैं कि US is the base of capitalistic society. तो stock market का जन्म एक्चुअली यूएस से ही हुआ है देखा जाए तो। तो वहाँ पे नाइनटीन ट्वेंटीज़ की बात हो रही है, तो वहाँ पर एक कॉन्सेप्ट चलता था tape reading का।
अच्छा।
tape reading, या इसको कई लोग बोलते थे टिकर रीडिंग, ओके।
ओके
वो क्या कॉन्सेप्ट होता था कि पहले तो ये इलेक्ट्रॉनिक मीडियम नहीं थे, कंप्यूटर लैपटॉप ये सब नहीं था, तो हर दिन एंड ऑफ द डे एक कागज़ पे स्टॉक का प्राइस लिखा हुआ आता था, ठीक है।
हम्म
और आपने कोई मूवी भी देखा होगा, वो गुरु मूवी देखी थी जिसमें अभिषेक बच्चन ऑफलाइन चिल्ला चिल्ली कर रहा है, ट्रेड कर रहा है, उसको पिट सेशंस बोलते हैं, ठीक है।
yes. Right. hmm
तो पहले के ज़माने में यूएस में ये बहुत होता था। तो वो एक पेपर पे प्राइस लिखा हुआ आता था, तो लोग उस पेपर पे प्राइस को देखते थे, अच्छा क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, क्या हो रहा है।
ओके
इनफैक्ट आप अगर इकोनॉमिक टाइम्स न्यूज़पेपर देखोगे तो आज भी एक दो पेजेस है जहाँ पे स्टॉक के प्राइसेस लिखे हुए हैं।
हम्म
आपके सामने तो लैपटॉप है तो आप गूगल करोगे या आप StockEdge में जाओगे तो वो सारे डेटा अभी मिल जाते हैं, बट पहले के ज़माने में वो डेटा नहीं मिलते थे, तो पेपर पे लिखे हुए रहते थे। तो लोग वो उसको रीड करते थे, उससे एक जजमेंट बनाने की कोशिश करते थे, ठीक है।
सब ओके
तो tape reading अब हो गया है इलेक्ट्रॉनिक, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक वे में आप देखते हैं।
हम्म
तो आप स्टॉक जिनमें momentum आ सकता है, या तो आप intraday momentum पकड़ने की कोशिश करते हैं, या आप कुछ दिनों का momentum पकड़ने की कोशिश करते हैं।
हम्म
intraday momentum पकड़ना मतलब intraday trading करना, कुछ दिनों का momentum पकड़ना इसका मतलब swing trading करना।
ओके
स्विंग मतलब समझते हैं आप, स्विंग,
अच्छा आपने समझाया था जो थोड़े टाइम के लिए रखना ज़रूरी है।
राइट। आप बचपन में आप स्विंग्स तो बहुत किए होंगे नहीं? हम लोग पार्क में जाते थे, मैंने भी बहुत किया है। तो वो कैसे वर्क होता है ऐसे तो वहीं से ये कॉन्सेप्ट आया कि स्विंग।
हाँ। ओके
सो हर स्टॉक क्या एक स्विंग करता है, पहले ऐसे जाएगा, फिर नीचे जाएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे जाएगा।
ओके
तो एज अ trader आपका रोल क्या है कि आप stocks के स्विंग्स को पकड़े।
अच्छा।
अगर अप ट्रेंड में है तो स्विंग ऐसे वर्क करेगा, और डाउन ट्रेंड में है तो स्विंग ऐसे वर्क करेगा, मतलब एक बार इधर जाएगा फिर इधर आएगा, फिर इधर जाएगा फिर इधर जाएगा।
हम्म ओके।
इसी कॉन्सेप्ट को dow theory भी बोलते हैं कि अगर dow theory, दाउ, ठीक है, आपने डाउ जोन्स के बारे में सुना?
Dow theory. अच्छा।
डाउ जोन्स, दाउ इंडेक्स, ये बेसिकली यूएस का इंडेक्स है, ठीक है, जिसको वाइडली फॉलो करते हैं।
जोन्स तो ओके।
इंडिया में सेंसेक्स एंड निफ्टी है, वैसे वहां पे डाउ जोन्स है।
ओके।
तो Dow Jones, I mean Dow theory एक कहते हैं, जिसका कॉन्सेप्ट ये होता है कि मार्केट हमेशा एक स्विंग में मूव करता है, मतलब तेजी भी होगा तो ऊपर जाएगा, नीचे जाएगा, ऊपर जाएगा, नीचे जाएगा, लेकिन अप ट्रेंड के अंदर में हायर हाइज बनाएगा, हायर लोज बनाएगा, ये मैंने आपको बताया था। और डाउन ट्रेंड में अपोजिट होता है, ठीक है।
हम्म।
तो swing trading कोई कर रहा है तो वो end of the day stock के momentum आइडेंटिफाई करने की कोशिश करता है, और जो intraday कर रहा है वो intraday tape reading करके आइडेंटिफाई करने की कोशिश करता है कि कौन सा स्टॉक में अभी momentum आ रहा है।
हम्म। ओके।
तो मैं इस video में आपको दोनों दिखाऊंगा कि आप कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले intraday की बात करते हैं। तो एक टूल है मेरे पास में जो स्पेशली intraday के लिए ही यूज होता है, जैसे हम लोग यूज करते हैं हमारी ऑफिस में, इसको फैल्कन बोलते हैं। ऐसे और भी टूल मार्केट में अवेलेबल है, StockEdge में ये नहीं है अभी, क्योंकि StockEdge intraday के लिए नहीं है, StockEdge है एंड ऑफ द डे के लिए, मतलब आप शाम को होमवर्क करेंगे और छोटे स्विंग या बड़े स्विंग को कैप्चर करने का काम करेंगे।
अच्छा। हम्म। ओके।
intraday के लिए इस तरह के आपको स्पेशलाइज्ड टूल्स लेने पड़ेंगे जो एक एक ट्रेड को कैप्चर कर रहे हैं, एक एक टिक को कैप्चर कर रहे हैं।
अच्छा।
टिक आपको याद है मैंने कहा था?
हाँ, जो नीचे का आता है, जो एरो दिखाता है एंड राइट।
करेक्ट। तो पांच पैसे का मैंने टिक आपको बताया था कि एनएससी में पांच पैसे का टिक होता है, मतलब एवरी मूवमेंट पांच पांच पैसे का होता है।
हाँ, राइट। राइट राइट। राइट।
तो ये सब सॉफ्टवेयर जो एक एक टिक को कैप्चर करते हैं कि क्या हो रहा है इनके अंदर, ठीक है। आपको देख पा रहे हैं सॉफ्टवेयर के अंदर में क्या चल रहा है, कैसा लग रहा है आपको देख के?
हाँ, दिख रहा है सर। कुछ समझ नहीं आ रहा।
<laughs> कुछ समझ में नहीं आ रहा है, चलिए कोई बात नहीं है। तो मैं समझाने की कोशिश करता हूँ कि इसमें स्क्रिप्ट्स के नाम है, तो ये नाम है, ये कोड है, ठीक है।
ओके।
तो एक्सचेंज के अंदर में कोई भी स्क्रिप्ट, स्क्रिप्ट या इक्विटी, कोई भी स्टॉक जब आता है तो उसको एक सिंबल दे दिया जाता है। इतना बड़ा नाम तो हो नहीं सकता ना, जैसे Larsen and Toubro Infotech Limited, इतना बड़ा नाम होगा तो वो देखने में बड़ा ऑड लगेगा, तो उसको एक कोड दे दिया जाता है, इसको सिंबल बोलते हैं।
ट्रेडिंग।
तो स्क्रिप्ट नेम बोलते हैं, सिंबल बोलो, तो ये वो स्क्रिप्ट के नाम है।
ओके।
ये रेट है जिस रेट पे लास्ट ट्रेडेड हुआ है। ये परसेंटेज चेंज है, percentage change vis-a-vis प्रीवियस क्लोज, करेक्ट.
जो आपने दिखाया था। हाँ।
अब इसमें कुछ कुछ इवेंट्स हाईलाइट कर रहा है ये टिकर, ठीक है। इवेंट्स कर रहा है कि ये बोल रहा है at low of the day, तो ये सारे स्टॉक अपना दिन का लो के पास ट्रेड कर रहे हैं और ग्रीन है मतलब ये दिन का हाई के पास ट्रेड कर रहे हैं।
सर ये तो ट्रेडिंग टर्मिनल की तरह ही है।
ट्रेडिंग टर्मिनल में भी ये फीचर्स कुछ कुछ ब्रोकर्स देते हैं।
अच्छा।
आपको अगर आपके ब्रोकर से पूछना पड़ेगा कि कि मुझे अगर टिक रीड करना है, टेप रीड करना है, तो क्या मुझे वो फैसिलिटी मिल सकती है?
हम्म। ओके।
तो ये लेकिन थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर है, ये वो ट्रेडिंग टर्मिनल का पार्ट नहीं है, लेकिन आप ब्रोकर से पूछ सकते हैं अगर उनका टर्मिनल पे ही अवेलेबल है तो।
ओके।
मोस्टली ब्रोकर्स के टर्मिनल पे रहता है, बट क्योंकि मैं इसको यूज़ करता हूँ मेरे चार्टिंग पर्पस के लिए भी, तो इसलिए मैंने इसको यहाँ पर ऐसे दिखा रखा है। तो स्टॉक जिनमें जो लो बना रहे हैं, इसका मतलब जिनके अंदर में लो कौन बनाते हैं, जिनमें सेलिंग प्रेशर है।
राइट।
आज दिन भर में लो कौन बनाएगा, जो उसको बेच रहा है पब्लिक, और जो दिन भर में हाई बना रहे हैं इसका मतलब बाइंग momentum है।
बेच रहे हैं, हाँ।
तो टिपिकली intraday trader क्या करते हैं, यही ढूंढने की कोशिश करते हैं ना कि आज किसमें बाइंग चल रही है, किसमें सेलिंग चल रही है, और जिसमें बाइंग चल रही है उसमें लेके काम करना है, और जिसमें सेलिंग चल रही है उसमें बेच के काम करना है।
हम्म।
अब वो कंपनी कोई फार्मा कंपनी है, कोई बर्गर बनाने वाली कंपनी है, कोई प्लाईवुड कंपनी, हमको क्या मतलब है, हम तो फंडामेंटली देख ही नहीं रहे हैं, हमको तो प्राइस देखना है और प्राइस से हमको जज करना है कि बायर हैवी है कि सेलर हैवी है।
हम्म। ओके।
तो इसको बोलते हैं, ये सबको टिकर बोलते हैं और इसको बोलते हैं रीडिंग करना, इससे जज करना कि आज क्या चल रहा है। फिर उसके बाद ये एक है टिकर वॉच मैंने डाल रखा है, ये है क्वांटिटी, कि बड़े बड़े क्वांटिटी में काम कब हो रहा है,
हम्म।
क्योंकि अगर एक शेयर का काम हुआ तो उतना इंपॉर्टेंट है, सौ शेयर का काम हुआ, डिपेंड करता है कौन सा स्क्रिप्ट है।
हम्म। नहीं।
रिलायंस में सौ शेयर का काम बड़ी बात है, वोडाफोन आइडिया जो कि बारह रुपये उसमें सौ शेयर का काम कोई खास बात नहीं है। तो वैल्यू टर्म्स में अगर बड़े बड़े वॉल्यूम का काम हो रहा है एक काम, दैट मीन्स वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि अरे निफ्टी के अंदर में 48 लॉट का सेलर आ गया है, इसका मतलब बड़ा आदमी आ गया है, तो आप भी फिर बेचने का मन बनाएंगे।
ओके। ओके।
तो ये सिस्टम से आप अलग अलग मैंने विंडो बना रखे हैं। देखिए ये बहुत डिटेल साइंस है, इसके प्रॉब्लम हम लोग कभी और वीडियो रिकॉर्ड करेंगे कि intraday trading कैसे करते हैं, बट इस सिस्टम से मैं stocks निकालने की कोशिश करता हूं जिसमें आज की डेट में कोई बाइंग और सेलिंग का momentum है, और वो तभी पता लगेगा जब मैं ये गेज करने की कोशिश करूंगा कि बड़ा आदमी क्या कर रहा है। बड़ा बड़ा आदमी मतलब या तो एक आदमी हो सकता है या ग्रुप ऑफ पीपल हो सकते हैं, क्या वो लेने आए हैं या बेचने आए हैं, तो ये रीड करने से आपको एक जजमेंट उससे मिलेगा।
तो सर ये क्या अपनी Trading View में नहीं कर सकते हैं?
ये Trading View में नहीं हो सकता अनफॉर्चुनेटली।
नहीं, जो momentum आइडेंटिफाई करना वो टिकर देख के ही करना होता है।
ये इससे आपको स्टॉक आइडेंटिफिकेशन है, मैंने अब आपको स्टॉक आइडेंटिफिकेशन बताया। अब आप स्टॉक सपोज यहां से देख रहे हैं कि कोई एक स्टॉक में कंटिन्यूसली बाइंग बाइंग चल रहा है, एक बार इसको ऑब्जर्व करते हैं थोड़ा टाइम तक।
ओके, गॉट it. हम्म।
देखिए तो ये हो गया इवेंट्स, मतलब कुछ स्पेशल बात हो रही है। ये है बड़ा क्वांटिटी, लाल मतलब कोई बेच रहा है, ग्रीन मतलब कोई ले रहा है, ठीक है। अब जैसे हम देख रहे हैं कि अभी आज के रेट में at this moment Axis bank में ग्रीन टिका है, ठीक है, मतलब कोई एक्सिस बैंक, आईसीआईसीआई बैंक, तो आपको क्या नजर आ रहा है कि एक्सिस बैंक, आईसीआईसीआई बैंक में शायद कोई बाइंग का इंटरेस्ट आया है। तो आप क्या करोगे, इमीडिएटली आप Trading View में जाओगे। So let me go to Trading View, ठीक है। अब Trading View के अंदर में अगर मुझे intraday ट्रेड करना है तो मैं डेली चार्ट और टू आवरली चार्ट नहीं देखूंगा, फिर मुझे देखना है
Okay. Five minute chart,
five minute तो बहुत कम हो जाएगा, वो तो एकदम टिक बाय टिक ट्रेडिंग के लिए हो गया। उसके अलावा पंद्रह मिनट intraday trading करना तो पंद्रह मिनट का चार्ट।
thirty minutes, one hour. Okay.
तो आपको Trading View के अंदर में अपना पंद्रह मिनट का चार्ट का एक लेआउट करना होगा। तो चलिए हम एक लेआउट बना लेते हैं। सो न्यू लेआउट में करता हूँ। इनफैक्ट वो जो फैल्कन सॉफ्टवेयर है उसमें भी चार्ट आता है, तो आप वो जब भी वहाँ उसमें आप क्लिक कर दोगे स्टॉक, उसमें चार्ट खुल जाएगा, तो वो आप intraday चार्ट वहाँ पर भी देख सकते हो। अगर आपको उसका नहीं देखना है तो आप Trading View में भी देख सकते हो। तो यहाँ पर अगर मैं चार्ट को कर देता हूँ पंद्रह मिनट का चार्ट, ठीक है, और यहाँ पर कौन सा स्टॉक आया था, हमने देखा था आईसीआईसीआई बैंक। तो चलिए आईसीआईसीआई बैंक फटाफट देख लेते हैं। ये सब फटाफट करना पड़ता है बिकॉज intraday में तो मौका बहुत लिमिटेड रहेगा ना। अब आईसीआईसीआई बैंक का पंद्रह मिनट चार्ट में आपको नजर आ रहा है कि बड़ा बड़ा क्वांटिटी का बाइंग इंटरेस्ट आया है लोगों में, क्योंकि ग्रीन है मतलब बाइंग है और बड़े बड़े क्वांटिटी आ रहे थे। तो आप चार्ट के अंदर में फिर क्या ढूंढोगे, सपोर्ट डिमांड जोन ढूंढोगे कि सप्लाई जोन ढूंढोगे?
खरीद रहे हैं लोग तो।
आप भी खरीदने का मन बनाओगे तो आप देखो यहाँ पर सपोर्ट के आसपास है क्या ये, तो आप देखो यहाँ पर ये जो स्विंग लो है ऊपर जाके ये वापस यहाँ आया है, तो एक छोटा अटेम्प्ट यहाँ पे बनता है, क्योंकि यहाँ पर एक सपोर्ट हो सकता है, 625 का सपोर्ट हो सकता है, प्राइस चल रहा है अभी 627, तो एक छोटा अटेम्प्ट यहाँ पर लिया जा सकता है क्योंकि बड़े-बड़े क्वांटिटी में ट्रेड हो रहे हैं और एक बायर का बाइंग प्रोपेंसिटी दिख रहा है।
ओके। हम्म। एंड शायद रिस्क रिवॉर्ड्स भी फेवरेबल है।
रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल है क्योंकि सपोर्ट के पास में है, और अगर ये यहाँ ट्रेड कर रहा होता तो शायद रिस्क रिवॉर्ड उतना फेवरेबल नहीं होता क्योंकि ये सपोर्ट से सपोर्ट से दूर चला गया।
ओके।
इसमें देखो लगने को है, अगर आज मैं इसको 626 में लेता हूँ और स्टॉप लॉस में यहाँ लगा देता हूँ जस्ट इसके नीचे 624, लगने को दो रुपया है, तो आने को कितना होना चाहिए?
हम्म हम्म हम्म। आने को तो जो अपना सप्लाई जोन, सप्लाई जोन तक होना चाहिए।
सप्लाई जोन, हाँ, तो मैक्सिमम मैं ट्राई करूंगा 35 के पहले इसको स्क्वायर अप कर दूं, क्योंकि मेरे को पता है यहाँ पर ऊपर में सप्लाई जोन है, यहाँ पर कुछ लोग हैं जो सेल कर रहे हैं इसको।
ओके।
तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवरेबल हो गया ना, लगने को चार रुपया, आने को है इसके अंदर में आ, कम से कम सात आठ रुपये, तो टू इज टू वन का डिमांड। तो intraday के अंदर में छोटे छोटे लगने को होने चाहिए और छोटे छोटे आने को होने चाहिए। आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि इसमें आपको पाँच परसेंट दस परसेंट मूवमेंट मिल जाएगा intraday में।
हम्म।
intraday में मे बी तीन परसेंट मूवमेंट मिल जाएगा और लगने को डेढ़ परसेंट दो परसेंट है।
ओके।
लेकिन आप ट्रेड बहुत करोगे तो इमेजिन करो इसमें इतने सारे stocks आ रहे हैं, आप हर stocks में फटाफट जाके टेक्निकल देखोगे और जिसमें आपको लगेगा कि अरे इसमें रिस्क रिवॉर्ड मेरे को फेवरेबल लग रहा है, मैं घुस जाती हूँ, ट्रेड करके निकल जाती हूँ।
हम्म। ओके। ओके।
तो सुबह सवा नौ से लेके साढ़े तीन बजे तक एक intraday trader खाली टेप को रीड करके एक जजमेंट लगाने की कोशिश करता है कि कौन सा स्टॉक में अभी एट दिस मोमेंट momentum है, और टिपिकली ये stocks को वो स्क्वायर अप करके जाता है।
हम्म।
तो सवा तीन बजे जो भी आपका पोजीशन रह गया आप उसको स्क्वायर अप कर दोगे, चाहे प्रॉफिट है कि चाहे लॉस है।
सो ये तो बैंकिंग है जो अभी ऑलरेडी काफ़ी इंटरेस्ट में है।
हम्म हम्म।
सो अगर हम लोग कोई दूसरा स्टॉक ले तो?
मेरे को फर्क ही नहीं पड़ता बैंकिंग है कि इंफ्रा है, क्योंकि intraday trader को क्या फर्क पड़ता है कौन सा सेक्टर को बिलोंग करता है। मेरे लिए तो ये एक भाव है, इसका कोई भी नाम दे दो, इसका नाम श्याम दे दो, राजेश दे दो, मेरे को क्या फर्क पड़ता है।
<laughs>
ये तो प्राइस है, उस प्राइस में लोगों का इंटरेस्ट है, वो मेरे लिए इंपॉर्टेंट है।
Okay.
Name is immaterial because intraday में फंडामेंटल का कोई वैल्यू नहीं है, कंपनी का बिजनेस का कोई वैल्यू नहीं है।
ओके।
फिर भी एक दूसरा एग्जांपल ले लेते हैं, बैंकिंग छोड़ देते हैं, निकालने की कोशिश करो। अब देखिए कोई स्टॉक है पीएफसी, ये अपना दिन का लो के नीचे चल रहा है, तो पीएफसी ढूंढते हैं, पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन।
हम्म।
ये देखिए दिन का लो में चल रहा है, तो इस स्टॉक को भी मेरे को बेच के खेलना है, ठीक है। तो लेकिन ये देखिए अपना यहाँ सपोर्ट के पास आ रहा है, तो हो सकता है यहाँ से ये घूम भी जाए, तो यहाँ मैं एक रिस्क लेने का रिस्क ले सकता हूँ।
हम्म।
सो intraday में ज़रूरी नहीं है कि बेची बेच रहा बेच रहा बेच रहा तो आप भी बेचेंगे।
हम्म।
यहाँ कॉन्ट्रेरियन प्ले करने में रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बहुत फेवरेबल होता है।
ओके। सर जो आप बोल रहे हैं बेच के खेलना, उस पे अगर आप थोड़ा एलैबोरेट कि बेच के खेलना एग्जैक्टली होता क्या है?
हम्म। गुड क्वेश्चन। सो बेच के खेलना मतलब आप किसी स्टॉक को ले सकते हैं और बेच भी सकते हैं। लेना तो बहुत सिंपल है कि आपने कैश दे दिया ब्रोकर को और जितना आपने कैश दिया है उतने का ही वैल्यू का आप वहाँ ले सकते हैं।
राइट।
बट बेचना आपके पास तो है नहीं, तो आप बेचेंगे कैसे?
एग्जैक्टली।
राइट। तो intraday के बेसिस पे आप बेच सकते हैं।
ओके।
तो अभी आपने बेचा और शाम तक आपने कवर कर लिया, वो अलाउड है।
ओके।
क्योंकि आपको डिलीवरी देना हो, जब आपने बेचा है कैश मार्केट में तब आपको डिलीवरी देना होगा, जब आपके पास है ही नहीं तो आप end of the day delivery कैसे देंगे?
हम्म। Not possible.
क्योंकि इंडिया के अंदर में टी प्लस टू सेटलमेंट होता है, मतलब आज आपने बेचा है तो परसों आपको शेयर देना पड़ेगा, राइट?
हम्म।
तो आपके पास है नहीं तो आप बेच नहीं सकते, intraday कर सकते हैं, सुबह बेच दिया शाम तक कवर अप कर लिया।
ओके।
हम्म?
Got
या अगर आप कैश मार्केट में नहीं कर रहे हैं, अगर आप डेरिवेटिव्स में कर रहे हैं, फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में कर रहे हैं, तब आप शॉर्ट पोजीशन मतलब बेचने का काम कर सकते हैं। वो मैं आपको सिखाऊंगा बाद में, बिकॉज वो एक अलग कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रूमेंट है, उसको हर तरह से समझना बहुत जरूरी है बिफोर यू ट्रेड।
okay.
तो ये intraday का एक मोरलेस मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट बताया कि intraday में जनरली लोग क्या करते हैं, छोटे छोटे momentum आइडेंटिफाई करते हैं, stocks आइडेंटिफाई करते हैं, उनमें इस तरह का प्राइस बिहेवियर आइडेंटिफाई करके उसमें पार्टिसिपेट करते हैं।
हम्म
ये देखो कैसे सपोर्ट को इसने फट करके बेचा है, इसका मतलब क्लियर हो गया, क्लियर हो गया कि ये अब यहाँ का ये सपोर्ट जोन को ये तोड़ेगा। अब यहाँ पर आप एक बेचने का आइटम कर सकते हैं, 125 में बेचने का आइटम करेंगे, स्टॉप लॉस एकदम इसके ऊपर, तो बेचने का होगा 125-30, स्टॉप लॉस प्रॉब्लम इस कैंडल का हाई को भी हम स्टॉप लॉस रख सकते हैं, विच इज अप्रोक्सीमेटली एक सौ छब्बीस सत्ताईस का।
हम्म ओके। हम्म हम्म
अगर ये इसके नीचे क्लोज हो जाता है, मतलब एक और कैंडल खुल जाता है जो कि इसके नीचे ही है, इसका मतलब कन्विंसिंगली ये स्टॉक अभी और फर्दर डाउन ट्रेंड में है, तो इसको और फर्दर हम बेच सकते हैं।
हम्म ओके।
ठीक है, डिटेल में intraday trading पे अपने वीडियो डिस्कस करेंगे, बट स्टॉक कैसे आइडेंटिफाई करते हैं वो मैंने आपको एक मोटा मोटी बताया। लेकिन intraday is not a easy game. Intraday में बहुत अलर्ट रहना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा होमवर्क करना पड़ेगा, पूरा सवा नौ से लेकर साढ़े तीन तक स्क्रीन के सामने रहना पड़ेगा, बिकॉज किस स्टॉक के अंदर में कब अपॉर्चुनिटी आ जाएगी आपको पता नहीं लगेगा।
हम्म
अगर आपको वो end of the day homework से intraday trading करना है तो वो कैसे करेंगे वो मैं आपको दिखाता हूँ। उसी के लिए StockEdge है जो कि आपको intraday में इतना एफर्ट का काम करने से बचाता है। StockEdge क्या करता है, आपको end of the day scan करने का अपॉर्चुनिटी देता है कि इतने सारे stocks में से ये सारे stocks हैं जिनमें momentum आ सकता है, और उसी स्टॉक में जिसमें momentum आ सकता है आप पार्टिसिपेट करना चाहेंगे।
हम्म
ठीक है, तो StockEdge में जब आप जाएंगे, ये वेब वर्जन है StockEdge का, आपको पता है, यहाँ पर स्कैन्स है, हमने रेडीमेड स्कैन्स बना रखा है, तो कुछ फ्री हैं कुछ पेड है। अभी मैं आपको फ्री स्कैन्स दिखाऊंगा जो आपके लिए बहुत इंपैक्टफुल हो सकता है। जैसे प्राइस स्कैन है, प्राइस स्कैन से आपको क्या समझ में आता है, what is it?
हम्म Price को स्कैन करना।
Price based parameters पे stocks को स्कैन करना।
ओके।
प्राइस बेस्ड पैरामीटर्स क्या हो सकते हैं? प्रीवियस डे ब्रेकआउट स्कैन्स, मतलब जो जो स्टॉक है जो अपना प्रीवियस डे का हाई को तोड़ दिए हैं, प्रीवियस डे का लो को तोड़ दिए हैं, लास्ट वीक ब्रेकआउट स्कैन्स, कौन कौन से स्टॉक है जो अपना लास्ट वीक का हाई को तोड़ दिए या लास्ट वीक का लो को तोड़ दिए।
तो इसका मतलब सर इस इनमें ब्रेकआउट दिखने को है?
करेक्ट, इसमें ब्रेकआउट हो गया है, अब ये स्टॉक हो सकता है मूव करेंगे।
अच्छा।
लास्ट मंथ ब्रेकआउट स्कैन मतलब close crossing last month high, मतलब ये जो स्टॉक है वो कल क्लोज किया है जो कि पिछले महीने का हाई के ऊपर क्लोज किया है। तो ये अच्छी बात है कि बुरी बात है स्टॉक के लिए?
अच्छी बात है।
क्योंकि अगर पिछले महीने का हाई को तोड़ दिया, इसका मतलब इसमें बायर्स जो हैं वो बहुत कॉन्फिडेंट है, तो हो सकता है यहां से और ये स्टॉक अपना मूवमेंट दे दे। Close crossing last month low, मतलब पिछले महीने का लो को उसने तोड़ दिया। अब देखो ये सारे पैरामीटर्स प्राइस से ही निकाले हुए हैं। 52 वीक हाई कि कौन कौन से स्टॉक है जो अपना 52 वीक हाई के ऊपर ट्रेड कर रहा है।
ओके।
52 वीक हाई मतलब लास्ट एक साल का हाई के ऊपर ट्रेड कर रहा है। कौन कौन से स्टॉक है जो अपना 52 वीक लो के नीचे ट्रेड कर रहे हैं। तो जो 52 वीक हाई के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं उनके और ऊपर जाने की संभावना ज्यादा है। 52 वीक लो के नीचे ट्रेड कर रहे हैं उनकी और नीचे जाने की संभावना है। कौन कौन से स्टॉक है जो अपना 52 वीक हाई जोन में आ गए। इसका मतलब होता है हमने जो डिफाइन कर रखा है, सपोज आपको किसी भी चीज के बारे में पता नहीं है तो आप अंदर जाओगे ना, यहाँ पर आई है, वो आई क्लिक करोगे तो आपको पता लग जाएगा कि हम इसके बारे में क्या बोलते हैं। तो 52 वीक हाई जोन मैंने यहाँ पर बोला है कि जो जो स्टॉक अपना 52 वीक हाई का 15% का रेंज में है वो मतलब तेजी वालों के हाथ में है।
ओके।
तो एक तरफ बुल होते हैं, एक बेयर होते हैं, राइट। तेजी वाले हमेशा अच्छे स्टॉक को हर भाव में लेते हैं, मंदी वाले गलत स्टॉक को हर भाव में बेचते हैं। तो 15% का रेंज हमने देखा है कि ये फेयर रेंज है कि अगर कोई स्टॉक 15% तक है इसका मतलब वो तेजी वालों के कंट्रोल में है।
ओके।
सिमिलरली ये तो हो गया 52, फिर उसके बाद 2 ईयर ब्रेकआउट कि कौन कौन सा स्टॉक है जो पिछले 2 साल का हाई को तोड़ रहे हैं या उस जोन में आ रहे हैं। कौन कौन सा स्टॉक है जो पिछला 5 साल का हाई को तोड़ रहे हैं या उस जोन में आ रहे हैं। तो ये जितने भी इंडिकेटर्स है ये सब प्राइस ड्रिवन है।
ओके।
एक एक इंडिकेटर में जाइए और आप हर इंडिकेटर को स्टडी करिए पहले कि ये क्या इंडिकेटर है और मैं इससे क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ। क्योंकि अगर आप हर इंडिकेटर के बारे में जान लेंगे, ये इंडिकेटर नहीं है, हर पैरामीटर के बारे में जान लेंगे तो फिर आप मल्टीपल कॉम्बिनेशंस बना के पैरामीटर्स को यूज कर पाएंगे।
Okay.
Let me quickly tell you कि और क्या-क्या स्कैन्स है। प्राइस स्कैन, दूसरा है वॉल्यूम एंड डिलीवरी स्कैन। इसका मतलब क्या?
कितने भारी मात्रा में वॉल्यूम ट्रेडेड, शेयर्स ट्रेडेड है
एग्जैक्टली एग्जैक्टली डिलीवरी स्कैन मतलब
जो डिलीवर हो रहा है।
कितने भारी मात्रा में डिलीवरी हो रही है। तो आप इसमें देखिए high delivery percentage, high deliver quantity,
नहीं बट डिलीवरी का एग्जैक्टली मतलब क्या? डिलीवर हो रहा है मतलब शेयर्स डिलीवर कैसे हो?
करेक्ट. तो शेयर्स आप अगर आज ले रहे हैं, बहुत लोग ले रहे होंगे, बहुत लोग बेच रहे होंगे, तो intraday काम हो रहा है, लेकिन सारा काम end of the day delivery तो होगा नहीं। कुछ लोग आज लेके आज ही बेच देंगे, तो घर तो लेके नहीं गए पोजीशन को। तो डिलीवरी बताता है कि कितने लोग घर पोजीशन लेके जा रहे हैं।
ओके।
तो जो जितने ज़्यादा लोग घर में पोजीशन लेके जाएंगे उतना उस स्टॉक के अंदर में momentum का conviction है।
ओके।
सपोज स्टॉक का भाव बढ़ा और डिलीवरी हुआ एक लाख शेयर का, प्राइस बढ़ गया, तो आपको लगेगा अरे इसमें तेजी, ठीक है, लेकिन डिलीवरी हुई खाली एक हज़ार शेयर की। तो लोगों ने intraday खेल लिया बट घर लेके गए खाली एक हज़ार शेयर।
ओके।
यही दूसरा स्टॉक है जो बढ़ा है, डिलीवरी एक ही लाख शेयर, वॉल्यूम एक लाख शेयर हुआ है, बट डिलीवरी हुई है दस हज़ार शेयर की। तो आप क्या बोलोगे कि दस हज़ार लोग जो घर लेके गए that is more valuable than एक हज़ार लोग जो घर लेके गए।
Okay.
घर कितने लोग लेके गए पोजीशन वो रेलिवेंट है, because जो घर पोजीशन लेके जा रहा है वो रिस्क ज़्यादा ले रहा है ना, कि ओवरनाइट उसका पैसा लग सकता है। intraday में तो खेल के चले गए, तो गेम खेलने वाले intraday हैं और रियल में पोजीशन बिल्ड करने वाले लोग डिलीवरी लेके जाते हैं, जो swing trading में होता है, करेक्ट।
ओके. जो swing trading. Okay.
तो और ये हेल्प करता है एक ऑपरेटर का पोजीशन बताने में कि क्या ऑपरेटर पोजीशन घर लेके गया है कि नहीं गया है, because operator intraday काम नहीं करता है, ऑपरेटर डिलीवरी बेस काम करता है।
ओके.
तो ये सारे स्कैन से हमको ये स्टॉक पता लगेगा कि कौन कौन से stocks के अंदर में ज़्यादा ओवरनाइट इंटरेस्ट है, ठीक है।
ओके.
उसके बाद है टेक्निकल स्कैन्स, जो कि टेक्निकल एनालिसिस में जब मैं आपको सिखाऊंगा कि मूविंग एवरेज क्या होता है, आरएसआई क्या होता है, तब फिर मैं आपको इसको डिटेल में बताऊंगा। मैंने आपको एग्जांपल दिया था पुजारी और भगवान का ना, तो ये सारे पुजारी हैं, तो ये हर पुजारी के बारे में समझना पड़ेगा, because कहीं ना कहीं कोई ना कोई पुजारी आपको किसी न किसी भगवान का एक्सेस दे देगा, ठीक है।
अच्छा। ओके।
उसके बाद है फंडामेंटल स्कैन्स। तो कंपनी का एनालिसिस के अंदर में प्राइस का रेलेवेंस है और फंडामेंटल मतलब परफॉर्मेंस बिजनेस का कैसा है, उसका सेल्स हो रहा है कि नहीं, उसमें प्रमोटर का स्टेक कितना है, बराबर बराबर। तो ये सारे स्कैन्स हमारे मल्टीपल अवेलेबल है जो फंडामेंटली एक कंपनी को इवेल्युएट करने में हमको हेल्प करते हैं।
ओके।
ओके, अब फंडामेंटल में भी मल्टीपल पैरामीटर्स है, तो मैं आज के वीडियो में ना आपको इतने सारे नहीं बताऊंगा। आज मैं आपको सिर्फ प्राइस स्कैन को बोलूंगा वेटेज दीजिए, because price से आपको ये पता लगेगा कि कौन सा स्टॉक में एक momentum है। कोई भी एक पकड़ते हैं, जैसे last week breakout scan, stock crossing last week high, इसको क्लिक करिए तो आपको stocks के नाम मिल जाएंगे जो पिछला वीक का हाई को क्रॉस किए कल। तो न्यू इंडिया एश्योरेंस 20% तेज था कल, general general insurance corporation 20%, bank of Baroda 13%, Hindustan copper 12%। तो ये stocks तेजी में है, तो तेजी में है तो यही stocks में एक तेजी का momentum आने की चांसेस है।
हम्म हम्म हम्म।
तो जब आप सुबह होमवर्क कर रहे हैं तो ये स्टॉक की लिस्ट के साथ बैठे हैं और इन्हीं का चार्ट स्टडी कर रहे हैं, और जब भी इनमें ऊपर का सप्लाई जोन टूटे तब एक एंट्री लेना चाहिए स्टॉप लॉस लगा के।
हम्म।
ओके।
और अगर कोई मंदी का स्टॉक है, जैसे जिनमें प्रीवियस वीक लो तोड़ा है, जैसे फॉर एग्जांपल टाटा एलेक्सी, उसने प्रीवियस वीक का लो तोड़ा है, लो था 2801 और इसने तोड़ दिया, क्लोज किया है 2748।
अच्छा।
तो आज चलते हैं टाटा एलेक्सी में क्या हुआ देखते हैं। तो 15 मिनट का चार्ट ही देखेंगे क्योंकि हम intraday कर रहे हैं। टाटा एलेक्सी, तो अगर सुबह का ट्रेड देखें तो 9:15 को इसने, तो हमेशा याद रखिए जब आप intraday trading कर रहे हैं तो पहला 15 मिनट का कैंडल को बनने दीजिए।
हम्म। ओके।
जब आप मार्केट चालू होता है, कितना बजे मार्केट चालू होता है?
नौ बजे।
9:15, ठीक है।
ओके।
तो 9:15 से लेके 9:30 तक घमासान युद्ध होता है
किसके बीच
दो हाथी के बीच में, लड़ते हैं लोग। कौन लड़ रहा है? जिसको पोजीशन स्क्वायर अप करना है और जिसको नया पोजीशन बनाना है। बड़े लोग लड़ रहे हैं और हम लोग सब चींटी, तो चींटी अगर दो हाथी के लड़ाई में आएगी तो क्या होगा, मरेगी, तो दूर रहना चाहिए।
में? ओके। ओके।
पहला 15 मिनट का कैंडल को बन जाने दीजिए। कैंडल मतलब ये पहला 15 मिनट का <coughs> ओपन हाई लो क्लोज बन के ये यहाँ पर कैंडल बन गया, ठीक है। अब ये स्टॉक आपको दिख रहा है कि प्रीवियस वीक का लो तोड़ रहा है, इसका मतलब इसके अंदर में नेगेटिव momentum है।
ओके।
तो जब ये पहला 15 मिनट का लो तोड़ेगा तो मेरे को यहाँ हाईलाइट कर देना चाहिए पहला 15 मिनट का लो और पहला 15 मिनट का हाई। तो क्योंकि ये प्रीवियस वीक का लो तोड़ा है तो जब ये पहला 15 मिनट का लो तोड़ेगा तब इस स्टॉक को बेच देना चाहिए। ये एक स्ट्रैटेजी है।
हम्म हम्म।
क्यों बेच देना चाहिए? क्योंकि इसने मेरे को बता दिया था कल रात को ही कि मैं लास्ट वीक का लो तोड़ दिया हूँ, तो मेरे अंदर वीकनेस आ गई है, तो तुमको बेचना है तो मेरे को बेच देना। बट कब बेचोगे? सुबह पहले नहीं बेचोगे, बेचोगे तब जब ये अपना लो का momentum कंटिन्यू करेगा। लो का momentum कंटिन्यू करने का एक तरीका है कि पहला 15 मिनट का कैंडल का हाई लो को ऑब्जर्व करो, जब भी लो तोड़े तब बेच दो स्टॉप लॉस के साथ।
ओके।
तो ये एक स्ट्रैटेजी है, मैंने आपको बताया।
राइट।
तो आप क्या करोगे कि अभी आ, मतलब आज के लिए मैं आपको ये आपको सजेशन दे रहा हूं कि आपका होमवर्क है कि StockEdge के अंदर में ये जितने भी स्कैन्स हैं इनको आप देखो, इनके बारे में जानो, बिकॉज हर स्कैन आपका एक दोस्त है और आपका कोई ना कोई ये हेल्प आएगा, ठीक है।
हम्म। ओके।
क्योंकि हम बाद में फ्यूचर में आपको कंबाइन करने का एक टेक्निक बताएंगे कि कैसे आप मल्टीपल स्कैन्स को कंबाइन करके और बेटर फिल्टर कर सकते हो।
हम्म हम्म
क्योंकि एक स्कैन सपोज आपको 100 स्टॉक बता रहा है, आप एक और स्कैन को ऐड करोगे तो आपने प्रोबेबिलिटी पढ़ा होगा इंटरसेक्शन, कि एक स्कैन ऐड किया एक और ऐड किया तो वो 100 का लिस्ट फिल्टर डाउन होके 30 हो गया।
हम्म। राइट।
फिर एक और आपने ऐड किया तो वो 30 फिल्टर डाउन होके 10 हो गया। तो इसका मतलब वो 10 स्टॉक है जिनमें हाई चांस है कि कल कुछ बड़ा होने वाला है।
ओके।
तो आप उसी 10 स्टॉक को अपने वॉच लिस्ट में डाल के ट्रैक करोगे और जब भी प्राइस में किसी तरह का एक्शन आएगा तब आप उसके अंदर में पार्टिसिपेट करोगे।
बट सर जो मतलब इतने सारे जो स्कैन्स हैं तो इसमें से आपने बोला कि कॉम्बिनेशन स्कैन्स बना सको but how do I determine कौन से कॉम्बिनेशन स्कैन्स मतलब कैसे मैं बनाऊँ उसको?
इसलिए मैंने आपको बोला कि आप सबसे पहले StockEdge में जो हमने रेडीमेड स्कैन्स बना रखे हैं ना, उसके बारे में जानो। और हमने क्या किया, हर स्कैन का ना यहाँ पर एक्सप्लेनेशन दे दिया है। तो आप आई क्लिक करोगे तो यहाँ पर एक एक्सप्लेनेशन आ जाएगा कि स्कैन में है क्या।
हम्म।
जितना आप ये पढ़ोगे उतना आप हर स्कैन के बारे में सीखोगे। फिर अपने एक वीडियो रिकॉर्ड करेंगे कि भाई आपने सीख लिया, उसके बाद आप कॉम्बिनेशन कैसे क्रिएट करते हैं, ये मैं आपको अलग वीडियो में बताऊंगा।
हम्म। ठीक।
पर आज का वीडियो का मेरा ऑब्जेक्टिव ये था कि क्योंकि आपने एक लिमिटेड stocks अपना एक यूनिवर्स सिलेक्ट कर रखा है, अगर आप ट्रेडिंग एक्टिवली करना चाहते हैं तो आप इंटायर यूनिवर्स से stocks को स्कैन डाउन करना चाहते हैं ताकि आप लिमिटेड हाई प्रोबेबिलिटी stocks पे ट्रेड कर सकें।
ओके।
तो वो मैंने मोरलेस आपको एक स्ट्रक्चर बताया। अब ये वीडियो फिर से देखेगा तो और आपको बेटर क्लियर हो जाएगा। फिर अपने और फॉलो ऑन में डिस्कस करेंगे कि कैसे आप राइट कॉम्बिनेशंस क्रिएट कर सकते हैं।
सर एक और क्वेश्चन था।
हम्म, हम्म,
सर ये तो हो गया कि आइडेंटिफाई कैसे करें सर, बट कितना कितने stocks खरीदूं मैं, वो कैसे डिटरमाइन करूं?
हम्म, हम्म। नहीं तो पहली बात आपको खरीदने का माइंडसेट से निकलना पड़ेगा।
Okay.
When you are actively trading, जरूरी नहीं कि आप खरीद रहे हैं, स्पेशली intraday में तो आप बेचने का भी काम कर सकते हैं। अब उसमें से कितना करूं, आप कितना पे मत जाइए, आप उस पे जाइए कि किस स्टॉक में हाई चांस है कि ये मेरे को पैसा देगा।
अच्छा।
काम तो आप मैक्सिमम कितना पांच या छह स्टॉक में करना चाहेंगे, या बहुत जो लगाओ तो दस स्टॉक में, बिकॉज जब आपको पोजीशन स्क्वायर अप करना होगा तो दस से ज़्यादा स्टॉक होंगे तो आप कर ही नहीं पाओगे स्क्वायर अप।
ओके।
तो target, when you are starting, target I should not have a position more than five.
Okay.
पांच स्टॉक से ज़्यादा या पांच पोजीशन से ज़्यादा आपका मार्केट में ओपन नहीं रहना चाहिए when you are starting, because if market goes the other way you will not get chance to square up your trade.
Okay.
ठीक है, फिर धीरे धीरे उसको बढ़ाएंगे, बट दस इज मैक्स पोजीशन रहना चाहिए। तो इसका मतलब अगर सौ स्टॉक आपके सामने आ रहे हैं तो उसमें से कौन से दस बेस्ट ट्रेड्स हैं वो आपको आइडेंटिफाई करना है।
ओके.
वही तो स्किल है, उसी में तो समय लगेगा, काफ़ी टाइम लगेगा बिफोर यू कैन आइडेंटिफाई.
राइट.
हो सकता है सौ में से आप पचास कर पाएंगे, फिर चालीस आएगा, फिर तीस आएगा। फाइनली जो टॉप टेन stocks है जिनमें हाईएस्ट चांस है पैसा बनाने का, वो आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे, but that will take some time.
Okay, got it sir.
ठीक है, सो दोस्तों ये तो हुई कॉन्सेप्ट स्कैनिंग को लेके।
Hmm.
It's a it's a very complex concept, थोड़ा टाइम लगेगा समझने में अन्नपूर्णा को और आपको भी, बट एटलीस्ट ये आदत StockEdge यूज करने का आप डालिए। शाम को आधा एक घंटा अगर आप बैठेंगे और ये स्कैन से stocks निकालेंगे और वो stocks का ट्रैकिंग करना चालू करेंगे कि इनमें हो क्या रहा है over a period of time, तब आपको ये थॉट प्रोसेस, ये एप्लीकेशन आप और बेटर तरीके से समझ सकते हैं। intraday trading करना ये एक डिफरेंट बॉल गेम है। ओवरनाइट पोजीशन रख के स्विंग ट्रेड करना ये एक बहुत डिफरेंट बॉल गेम है।
मैंने देखा है जो लोग ये करते हैं वो ये नहीं करते हैं, जो लोग ये करते हैं वो ये नहीं करते हैं। तो आप अभी तो इमीडिएटली आप नहीं डिसाइड कर पाएंगे कि आपको क्या सही है आपके लिए, तो आप दोनों को टेस्ट कीजिए, चेक कीजिए कौन सा आपके लिए सही हो सकता है, और over a period of time शायद आपको कॉन्फिडेंस आ जाए कि क्या मैं intraday ही करूं या मैं swing trading करूं। तो ये वीडियो भी अब समाप्त करते हैं, ये क्लास लंबा चल गया। चलिए अब थोड़ा-थोड़ा लंबा वीडियोस भी करेंगे बिकॉज क्लास है तो उसको बीच में रोका नहीं जा सकता है। तो नेक्स्ट क्लास के अंदर में और इंटरेस्टिंग डिस्कशन और इंटरेस्टिंग टॉपिक पे। धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। Bye bye.